हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए Video में। आज के इस Video में आपको बताऊंगा कि option trading के अंदर stop loss kaise lagaye जाता है। अगर आपको stop loss लगाना नहीं आता है तो आपको बहुत बड़ा नुकसान झेलना पड़ सकता है, इसलिए Video को पूरा एंड तक देखिएगा और आसानी से समझ जाइएगा कि कैसे आपको stop loss लगाना होता है। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर सबसे पहले डैशबोर्ड वाले टैब में आ जाऊंगा, क्योंकि मैंने option trading के अंदर एक कॉल ऑप्शन बाय किया हुआ है निफ्टी 50 का 10 मार्च 2022 के लिए 17,000 पर कॉल ऑप्शन मैंने बाय किया हुआ है। क्वांटिटी है 50 और मुझे सत्तर रुपये पचहत्तर रुपये का प्रॉफिट यहाँ पर हो चुका है अभी। और आप यहाँ पर लाइव देख सकते हैं कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, क्योंकि मार्केट अभी ऊपर की तरफ जा रहा है। आप अगर यहाँ पर देखेंगे निफ्टी में तो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा ऊपर उठ चुका है और मैंने बाय किया था यहाँ पर आसपास में, तो मार्केट अभी उठा हुआ है, इसलिए मुझे यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है। तो मैं यहाँ पर डैशबोर्ड में option trading के अंदर stop loss लगा लेता हूं ताकि इससे ज़्यादा मेरे को लॉस ना हो। तो यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर ऐड stop loss का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर एस एल ट्रिगर प्राइस का ऑप्शन मिल रहा है। आपको यहाँ पर ट्रिगर प्राइस में डाल देना है कि कितना रुपए आप stop loss लगाना चाहते हैं। तो अभी इसका मार्केट प्राइस कितना, तेईस रुपए पंचा, तेईस रुपए दस पैसे के आसपास में चल रहा है और फ्लक्चुएट कर रहा है। आप मार्केट ओपन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा लॉस ना हो इसलिए मैं यहाँ पर stop loss लगा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर कितना इंटर करूँगा अमाउंट, इससे कम होना चाहिए। यहाँ पर जो मार्केट प्राइस दिख रहा है उससे कम होना चाहिए यहाँ पर, और इससे ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है ना। इससे कम यहाँ पर होना चाहिए और इससे कम यहाँ पर होना चाहिए, ये बात समझ लीजिए, ठीक है। तो ये है आपका लिमिट प्राइस, इससे नीचे में आपका सेल नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग डाल लेते हैं इससे कम, यानी कि तेईस रुपये पंद्रह पैसे है ना, मैं बीस रुपये तक यहाँ पर लिमिट डाल देता हूँ कि भाई बीस रुपये से अगर नीचे जाता है ये प्राइस तो मुझे ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं रखना है, एग्जिट कर लेना है। तो एग्जिट करने के लिए हम लोग यहाँ पर stop loss trigger price डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया बीस रुपए। अब देखो, इससे अगर मार्केट प्राइस ऊपर बढ़ता है, ठीक है, तेईस रुपए से अगर ऊपर जाता है तो मुझे प्रॉफिट होगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन घटते घटते अगर बीस रुपए से भी कम हो जाएगा तो मुझे बहुत ज्यादा लॉस हो सकता है, इसलिए मैं लॉस को मिनिमाइज करने के लिए यहाँ पर stop loss लगा रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर बीस रुपए डाल दिया कि बीस रुपए से कम में मेरे को एग्जिट कर लेना है, नहीं रखना है इस कॉन्ट्रैक्ट को। तो बीस रुपए मैंने यहाँ पर डाल दिया। अब मैंने बताया कि इससे कम अमाउंट यहाँ पर होना चाहिए, तो थोड़ा सा कम यहाँ पर हम लोग डाल लेते हैं लिमिट में, या फिर इतना भी बराबर ही बराबर भी हम लोग रख सकते हैं। बीस रुपए भी हम चाहें तो यहाँ पर रख सकते हैं कि बीस रुपए में ही हमको सेल करना है। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पर इस तरह से रखेंगे कि उन्नीस दशमलव पंचानवे रुपए, ठीक है, यानी कि उन्नीस दशमलव पंचानवे और बीस, इन दोनों के बीच में ये शेयर बिक जाएगा, ये कॉन्ट्रैक्ट बिक जाएगा, ठीक है। तो इतने के नीचे हम लोगों को नहीं रखना है। तो यहाँ पर हम लोगों ने डाल दिया सही से प्राइस, लिमिट प्राइस, ठीक है, stop loss प्राइस। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सेल के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर सेल पर क्लिक करेंगे आपका सेल ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। इसके बाद नीचे की तरफ आपको डन का ऑप्शन मिलता है, डन पर क्लिक कर देना है।
अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं ओपन ऑर्डर में लिखा गया है, ठीक है, आ गया है, आपका ऑर्डर लग चुका है। उन्नीस दशमलव पंचानवे से नीचे में ये बिक जाएगा, आपके पास ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं रहेगा, यानी कि आपको लॉस अधिकतम उन्नीस दशमलव पंचानवे तक ही हो सकता है। एवरेज प्राइस कितना है, इक्कीस रुपए साठ पैसे, ठीक है, तो यानी कि लगभग मेरे को एक दो रुपए का लॉस होगा, ठीक है। क्वांटिटी पचास है, यानी कि पचास दूनी सौ रुपए, लगभग सौ रुपए के आसपास मुझे लॉस हो सकता है। जबकि अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो मुझे अनलिमिटेड प्रॉफिट हो जाएगा। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि कैसे आपको stop loss प्लेस करना है। और दोस्तों अगर आपने ये ऑर्डर अगर कैंसिल करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कि मार्केट बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहा है, ठीक है, तो आपको तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर मार्केट डाउन जा रहा है, ठीक है ना, तेईस रुपए से अगर बीस रुपए आ जाता है और आपको लगता है कि इसको कैंसिल कर देना चाहिए, थोड़ा सा और वेट कर लेना चाहिए, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे की तरफ आपको कैंसिल और मॉडिफाई का ऑप्शन मिलता है। आप चाहें तो इसको मॉडिफाई करके जैसे उन्नीस रुपए था ना यहाँ पर उन्नीस रुपए पंचानवे पैसे, तो उसको आप कम करके अट्ठारह रुपए पंद्रह रुपए भी मॉडिफाई कर सकते हैं। जैसे मॉडिफाई पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर आप यहाँ पर मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको यहाँ पर कैंसिल भी करने का ऑप्शन आता है, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ से आप कैंसिल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे कैंसिल कर देंगे तो ये ऑर्डर कंफर्म कर देंगे, ठीक है ना, कंफर्म कैंसिल। अब ये ऑर्डर कैंसिल हो गया है, डन कर देंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं ओपन ऑर्डर से यहाँ से हट चुका है, यानी कि हमारा जो ऑर्डर था वो कैंसिल हो चुका है। यानी कि अब ये जो बाईस तेईस रुपये चल रहा है, ये अगर अट्ठारह रुपये पंद्रह रुपये भी आएगा फिर भी ये कॉन्ट्रैक्ट हमारा सेल नहीं होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट को stop loss लगा दूंगा। मेरा भी रिकमेंड यही रहेगा कि आप stop loss लगा करके ही काम करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा लॉस होने का चांस रहता है option trading के अंदर, बहुत ज़्यादा रिस्की होता है। और इसमें आप अपना पैसा उतना ही इन्वेस्ट करें जितना आपको झेलने की क्षमता हो, जितना आप झेल सकते हैं, रिस्क आपकी जितनी कैपेसिटी है उतना ही आप यहाँ पर इन्वेस्ट करें। ये मेरी तरफ से आप सभी के लिए सजेशन रहेगा। Video पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए इस Video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।